डेढ़ करोड़ लोगों ने वैक्सीन यूएसए में लगवा ली है। पचास लाख के करीब करीब ये आंकड़ा इंग्लैंड में है। यूरोप के अलग अलग देशों में ये वैक्सीन लगवाई जा रही है। रशिया में वैक्सीन लगवाई जा रही है और इन तमाम देशों में इमरजेंसी ऑथराइजेशन दिया गया है, यानी वैक्सीन का नॉर्मल टाइम पीरियड एक वैक्सीन को तैयार करने के बाद कम से कम दो से तीन साल लगते हैं, जब साइंटिस्ट उस वैक्सीन को लेकर बिल्कुल श्योर होते हैं कि जी अब ये वैक्सीन तमाम लोगों को दी जा सकती है, अब इस वैक्सीन को तमाम लोगों को दिया जाना चाहिए। हमारे देश में भी बिल्कुल वही हुआ जो बाकी तमाम देशों में हुआ। हमारे देश ने भी इस वैक्सीन को इमरजेंसी ऑथराइजेशन दिया। जनवरी सोलह से देश भर में वैक्सीन लगना शुरू हुई और आज तेईस जनवरी को आंकड़ा है तेरह लाख नब्बे हज़ार के पास, यानी तेरह लाख नब्बे हज़ार हेल्थ केयर वर्कर्स को अभी तक ये वैक्सीन लगाया गया है। हेल्थ केयर वर्कर्स का मतलब डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, नर्सिंग स्टाफ और वो तमाम लोग जो किसी न किसी तरीके से हेल्थ इंस्टीट्यूट्स के साथ जुड़े हुए हैं। क्या वजह है? वो लोग जिन लोगों को पूरे देश के लोगों में विश्वास जगाना चाहिए था, वो लोग जिन लोगों को एग्जाम्पल के तौर पर लेकर बाकी देश में ये विश्वास पैदा होना चाहिए था कि हमें वैक्सीन लगवाना है, क्यों वो लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे? और अगर लगवा भी रहे हैं, बहुत कम तादाद में लगवा रहे हैं। कुछ एक वीडियोस भी वायरल हुए हैं, उन वीडियोस में सिर्फ कैमरे के सामने फोटो खिंचवाने के लिए और या वीडियो बनवाने के लिए वैक्सीन लगवाई जा रही है, लेकिन वैक्सीन लगाई नहीं जा रही है। क्या वजह है? जिस देश में एक करोड़ छह लाख covid के इन्फेक्टेड पेशेंट्स रहे हों, इनमें से एक करोड़ तीन लाख के ऊपर ऊपर पेशेंट जो हैं वो रिकवर हुए हैं, और जिस देश में एक लाख तिरपन हजार से ज्यादा लोगों की मौत covid नाइनटीन के कारण हुई हो, उस देश में जब covid नाइनटीन का वैक्सीन आता है तो हेल्थ केयर वर्कर्स हेजिटेंट क्यों? जहां अब इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। पहली वजह यह बताई जा रही है कि भारत बायोटेक की जो कोवैक्सीन वैक्सीन बनी है, उस वैक्सीन को लेकर यह कहा जा रहा है चूंकि फेज थ्री के ट्रायल्स अगर हो ही रहे हैं तो हम कैसे ये यकीन करें कि ये वैक्सीन सेफ है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया का की वैक्सीन कोविशील्ड को लग, कोविशील्ड जो देश में मैक्सिमम स्टेट्स में कोविशील्ड वैक्सीन लग, लगाई जा रही है, आखिरकार उसमें हेजिटेंट क्यों हैं लोग?
हेजिटेशन शायद इसलिए क्योंकि पांच लोगों की मौत अभी तक वैक्सीनेशन के बाद हुई है। पांचों लोगों के मामले में हेल्थ डिपार्टमेंट ने और उनके उन हॉस्पिटल्स ने जिन हॉस्पिटल्स में इन लोगों को एडमिट किया गया या मौत के बाद जहां इनका पोस्टमार्टम हुआ, उन हॉस्पिटल्स ने कहा कि किसी को कोई कार्डियक प्रॉब्लम थी, किसी को कोई कार्डियो पल्मोनरी प्रॉब्लम थी, जिसके चलते उनकी मौत हुई है और इसका वैक्सीनेशन से कोई लेना देना नहीं है। क्या ये खौफ की वजह है? और अगर ये खौफ डॉक्टर्स के अंदर है, हेल्थ केयर वर्कर्स के अंदर है, पैरामेडिक्स के अंदर है, तो ज़रा सोचिए आम आदमी वैक्सीनेशन को लेकर कितना ज़्यादा उत्साहित होगा, आम आदमी का कॉन्फिडेंस वैक्सीनेशन को लेकर कितना होगा जब उन लोगों में जो लोग फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं, जो इसकी साइंस को समझते हैं, जो वायरस को पढ़ते हैं, जिनको कोरोना वायरस के बारे में मुझसे और एक आम आदमी से ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, अगर वो लोग घबरा रहे हैं तो फिर ये वैक्सीनेशन कामयाब कैसे होगी? अब आइए एक चीज़ समझने की कोशिश करते हैं कि covid नाइन्टीन की जो वैक्सीन्स दो हमारे देश में हैं, एक कोवैक्सीन और दूसरी Covishield. Covishield Serum Institute of India की है, ये वही इंस्टीट्यूट है जो पूरी दुनिया भर में वैक्सीन दे रहा है। और आपकी जानकारी के लिए ये भी बताएं कि कोविशील्ड एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड ने जो वैक्सीन तैयार की है, जो वैक्सीन इंग्लैंड में लग रही है, पचास लाख हेल्थ केयर वर्कर्स ने जो वैक्सीन इंग्लैंड में ली है, वही वैक्सीन हमारे देश में दी जा रही है। क्या आपने इंग्लैंड के इंग्लैंड से कहीं कोई शोर सुना कि जी लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे? नहीं सुना होगा। क्यों नहीं सुना? क्या वो हेल्थ केयर वर्कर्स, क्या उन्हें हमसे ज़्यादा इस चीज़ की नॉलेज है या हमसे कम है? जाहिर सी बात है, बराबर बराबर है। जितनी नॉलेज मेडिकल साइंस की एक हमारे डॉक्टर्स को है, उतनी ही नॉलेज उनके पास भी है। पर वो आश्वस्त हैं अपने साइंटिस्टों को लेकर, वो आश्वस्त हैं अपनी सरकार को लेकर, उन्हें मुकम्मल तौर पर यकीन है अपने साइंटिस्टों पर, अपनी सरकार पर कि हमारे साइंटिस्ट जो कह रहे हैं कि ये वैक्सीन सेफ है, वो लगवा रहे हैं। क्या उन्हें नहीं मालूम कि तीन फेज के बाद एफिकेसी को टेस्ट करने के बाद ये वैक्सीन उनको दी जा रही है? हमारे यहाँ भी कोविशील्ड जो है वो उसी फॉर्मूले की वैक्सीन है, वही वैक्सीन Jammu Kashmir में दी जा रही है, लेकिन तब भी आप लोग वैक्सीन से दूर क्यों हैं? दूसरी vaccine Bharat Biotech, Lancet journal में फेज़ वन के नतीजों को लेकर ये कहा गया है कि फेज़ वन में जो ट्रायल्स किए गए हैं, अब ट्रायल्स कैसे होते हैं, ग्यारह हॉस्पिटल देश के चुने गए, उन ग्यारह हॉस्पिटल्स में अट्ठारह से पचपन साल तक के लोगों को इंट्रामस्क्यूलर डोज इस वैक्सीन के दिए गए और ये तमाम लोग सेहतमंद हैं, ये तमाम लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं। इन्हें बुखार हुआ, हल्का सा ज़ुकाम हुआ या जो इंजेक्शन साइट थी, उस इंजेक्शन साइट पर थोड़ा सा दर्द हुआ। ये लोग बिल्कुल ठीक हैं। कोवैक्सीन लगवाने के बाद, भारत बायोटेक की वैक्सीन को लगाने के बाद ये लोग बिल्कुल सेहतमंद हैं, इन्हें किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं। दूसरा, इम्यून सिस्टम ने ज़बरदस्त रिस्पॉन्स भी पैदा किया, यानी अगर covid नाइन्टीन का इन्फेक्शन, covid कोरोना वायरस इन पे अटैक भी करता है तो इतनी इम्यूनिटी पैदा हो जाती है कि covid नाइन्टीन कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। फेज़ टू के भी नतीजे आ चुके हैं, उन्हें भी साइंटिफ साइंटिस्ट कम्युनिटी जो है स्टडी कर रही है। और फेज़ थ्री जिसकी बात कही जा रही कि जी फेज़ थ्री के जो है ट्रायल्स अभी तक हुए नहीं हैं, एफिकेसी अभी तक इस वैक्सीन की टेस्ट नहीं हुई है। कहते हैं कई बार ज़्यादा जानकारी जब आपके पास होती है आप बहुत ज़्यादा एहतियात करना शुरू करते हैं। आप बाज़ार जाएंगे, दवाई लाएंगे और दवाई लाने के बाद जब आप उस दवाई की डिटेल गूगल करते हैं और साइड इफ़ेक्ट्स और तमाम चीज़ें आपके सामने आती हैं, आप फ़ौरन कहते हैं कि मुझे ये तो दवाई बिल्कुल नहीं खानी। और कई बार अब डॉक्टर्स भी ये शिकायत करते हैं कि जी हमारे पास जब पेशेंट आता है, पेशेंट ही हमको बताता है कि मुझे बीमारी कौन सी है, मुझे दवाई कौन दवाइयाँ कौन सी लेनी है और मुझे टेस्ट कौन से कराने हैं। तो कई बार हम पेशेंट को ये समझाने की कोशिश करते हैं कि जो स्टडीज़ आप इंटरनेट पे पढ़ते हैं, जो लैंसेट जर्नल में आ रहा है, जो बाकी जगह पर आ रहा है, ये एकेडमिक इंटरेस्ट का है। इसको समझना और इसको समझने के बाद प्रॉपरली एनालाइज करना, ये साइंटिस्टों का काम है, आपका मेरा काम नहीं है। मिसाल के तौर पे एक दवाई बनती है, उस दवाई में ये कहा जाता है कि सौ लोग अगर ये दवाई लेंगे तो एक आदमी इस बीमार इस दवाई के कारण बीमार हो सकता है, उसे ये ये दिक्कत, ये ये परेशानी हो सकती है। और इंटरनेट के ऊपर अलग अलग जो स्टडीज़ आती हैं, उन स्टडीज़ में जब ये कहा जाता है एक प्रतिशत संभावना है कि ये हो सकता है, आप एक प्रतिशत में इंटरेस्टेड रहते हैं, निन्यानवे प्रतिशत में आप इंटरेस्टेड नहीं रहते। और एक और बात कि मौत की खबर हमें ज़्यादा इंटरेस्ट करती है बजाय ज़िंदगी की। गम हमें बहुत ज़्यादा एंटाइस करता है बजाय खुशी के। यानी आपने YouTube या Facebook के ऊपर अगर कोई वीडियो जिसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही हो, आपको वो वीडियो अगर मिलती है, हल्का सा देखकर आप छोड़ देते हैं, लेकिन उसी YouTube के ऊपर अगर एक मर्डर की दास्तान कहीं पर कोई कह, क, आपको सुना रहा हो, आप उस पूरी दास्तान को आखिर तक सुनते हैं। यही वजह है कि किसी भी दवाई को लेकर, किसी भी वैक्सीन को लेकर जब प्रोपेगेंडा होता है, आप उस प्रोपेगेंडा को पूरा सुनते हैं, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन आती है उस इन्फॉर्मेशन को नहीं सुनते। दुनिया की कोई भी सरकार अपने देश की लोगों की जान को जोखिम में नहीं डालेगी। U S A में U S A की सरकार ने फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर दबाव डाला कि आप इमरजेंसी ऑथराइजेशन वैक्सीन की दें।
अमेरिका में ही doctor Anthony Stephen Fauci, director National Institute of Allergy and Infectious Disease, और जो यूएसए की सरकार के चीफ मेडिकल एडवाइजर भी हैं, एक लंबे समय तक उन्होंने सरकार को इजाज़त ही नहीं दी कि आप वैक्सीनेशन मुल्क में शुरू करें। लेकिन सरकार ने दबाव डाला कि भाई जब साइंटिस्ट ये कह रहे हैं कि तीनों फेज़ के ट्रायल्स हो चुके हैं और इन वैक्सीन्स की एफिकेसी को टेस्ट कर लिया गया है, हम अब आपकी बात नहीं सुनेंगे, हमें लोगों की जान बचानी है, उसके लिए हम वैक्सीन को रोल आउट करेंगे। बड़ी बार ये कहा जाता है कि ये फैसले राजनीतिक होते हैं। राजनीति हर एक चीज़ में हो सकती है, लेकिन वैक्सीनेशन में राजनीति करना किसी भी सरकार के लिए खतरे से खाली नहीं। अगर वैक्सीनेशन को वैक्सीन को लेकर सरकार को किसी भी किस्म का कोई डाउट होता, शक होता, या सरकार को ये लगता कि इस वैक्सीन को देने के बाद लोगों की मौत हो सकती है, तो यकीन मानिए दुनिया की कोई भी सरकार अपने देश के लोगों को ऐसी वैक्सीन नहीं बांटेगी। भारत बायोटेक ने जो वैक्सीन तैयार की है, उस वैक्सीन में भारत बायोटेक के साथ Indian Council for Medical Research और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है। हमें अपने देश की इंस्टीट्यूशंस के ऊपर यकीन करना होगा। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के ऊपर वॉशिंगटन डी सी यकीन कर रहा है, ब्राजील यकीन कर रहा है, हमारे आस पड़ोस के सारे देश यकीन कर रहे हैं, लेकिन अफसोस मैं और आप अभी भी असमंजस में हैं। भारत बायोटेक की कोवैक्सीन के ऊपर हमारे आस पड़ोस के सारे देश और आने वाले समय में आप देखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, पर भी लोग कोवैक्सीन पर विश्वास करेंगे, लेकिन मैं और आप विश्वास करने में इतना हिचकिचा क्यों रहे हैं? हमें जब तक हम अपने इंस्टीट्यूशंस पर विश्वास नहीं करेंगे तब तक ये संभव नहीं है कि दुनिया हमारे इंस्टीट्यूशंस को मानना शुरू करे, हमारे इंस्टीट्यूशंस का सम्मान करना शुरू करे। कल अगर इसी भारत बायोटेक की वैक्सीन को सी डी सी या नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी या अमेरिका का National Institute of Allergy and Infectious Disease कल इस वैक्सीन को लेकर यह कहता है कि यह वैक्सीन बिल्कुल ठीक है, सब वैक्सीनों के कंपैरेटिवली सबसे बढ़िया है, मैं और आप सबसे पहले दौड़ेंगे इस वैक्सीन को लगाने के लिए। क्यों? क्योंकि ये बात अमेरिका ने कही है। हैरानी ये होती है, हम अपने देश को आत्मनिर्भर भारत भारत बनाना चाहते हैं, हम अपने देश को लेकर बहुत इमोशनल हैं, हम अपने देश के तमाम इंस्टीट्यूशंस को चाहते हैं कि ये अमेरिका और यूरोप के इंस्टीट्यूशन से ज़्यादा क्रेडिबल हों। ये कब क्रेडिबल होंगे? जब मैं और आप अपने इंस्टीट्यूशंस के अंदर यकीन करेंगे। और ये यकीन डॉक्टर्स से और साइंटिस्ट कम्युनिटी से शुरू होता है। जब डॉक्टर्स और साइंटिस्ट कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग बेताल्लुकी इख्तियार करेंगे और इन वैक्सीन्स को लेकर अविश्वास इन वैक्सीन्स के प्रति दिखाएंगे, यकीन मानिए covid के खिलाफ जो हमारी जंग है, इस जंग में जीत बहुत मुश्किल है। जिस वक्त आप वैक्सीनेशन को ना करें तो एक लाख तिरपन हज़ार उन लोगों को याद कीजिएगा जिन जो लोग हमसे इस covid नाइन्टीन के, के इस दौर में हमसे बिछड़ गए। याद कीजिएगा मार्च चौबीस से लेकर एक छः महीने तक लगातार हमारी सरकार ने, जिस सरकार ने लॉकडाउन लगाया, इकॉनमी जिस लॉकडाउन के कारण इकॉनमी को ज़बरदस्त नुकसान पहुंचा, आम इंसान के जीवन को ज़बरदस्त नुकसान पहुंचा, मैं और आप जिस लॉकडाउन से तंग हुए, परेशान हुए, जिस सरकार ने छः महीने अपनी इकॉनमी की तबाही और बर्बादी सिर्फ इसलिए बर्दाश्त की ताकि लोगों की जान बचाई जा सके, क्या ये संभव है कि वो सरकार ऐसे वैक्सीन्स को ऑथराइज करेगी जिन वैक्सीन्स को लेकर सरकार के मन में कोई डाउट होगा? एक और गुजारिश आप लोगों से, डॉक्टर कब बनता है, एम डी कब मुकम्मल होती है, सर्टिफिकेट कोर्सेज कितने सारे डॉक्टर्स करते हैं, साइंटिस्ट कितनी मेहनत के बाद बनता है। इसका मतलब यह है कि कोई गुरु मंत्र ज़रूर ऐसा है जो डॉक्टर्स के पास ही है। आप गूगल से पढ़ के, आप Facebook से पढ़ के, आप व्हाट्सएप के ऊपर जो फॉरवर्ड आपको आ रहा है उसको पढ़ के आप अगर खुद ये तय करना शुरू करेंगे कि मुझे कौन सा वैक्सीन लेना है, मुझे कौन सा वैक्सीन नहीं लेना है, मुझे कौन सी दवाई खानी है और मुझे कौन सी दवाई नहीं खानी है, तो यकीन मानिए आपकी सेहत के लिए बिल्कुल ठीक नहीं। कई बार जो चीज़ें आपको गूगल से पढ़ के बहुत बड़ी नज़र आती हैं, जब आप डॉक्टर के पास पहुंचते हैं वो आपको पाँच मिनट के अंदर अंदर कन्विंस कर देता है कि ये मामला इतना बड़ा नहीं है। स्टडीज़ को लेकर, जानकारी को लेकर जितनी भी जानकारी आप तक पहुंच रही है वो जानकारी ज़रूर लीजिए, लेकिन जानकारी लेने के बाद हर मामले में अपने डॉक्टर के पास, एक्सपर्ट के पास ज़रूर जाइए, क्योंकि एक्सपर्ट को वो तमाम चीज़ें मालूम हैं और उन तमाम उस लैंग्वेज को भी ज़्यादा बेहतर तरीके से एक्सपर्ट समझता है। जब यूँ कहा जाता है कि वैक्सीन लगाने के बाद जो जिन लोगों को रिएक्शन हुआ उनकी तादाद zero point zero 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 six है या ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन है, तो ये zero point zero one minimal factor है, बिल्कुल कुछ नहीं है, ना के बराबर है। पांच लोगों की अगर मौत हुई है, पांच लोगों की मौत कतई उसका ये मतलब नहीं है कि तेरह लाख नब्बे हज़ार लोग जो हैं जो वैक्सीनेट हुए हैं, जाहिर सी बात है वो covid नाइन्टीन से covid नाइन्टीन का मुकाबला करने की क्षमता उनमें बढ़ गई है, उनकी इम्यूनिटी बढ़ गई है। आप लोगों से यही गुजारिश कि वैक्सीनेशन ड्राइव में हिस्सा लें, वैक्सीन लगवाएं, अपने देश के इंस्टीट्यूशंस पर यकीन करें, अपनी सरकार पर इस वैक्सीनेशन के मामले में यकीन करें। यकीन इसलिए भी करना ज़रूरी है क्योंकि covid के ख़िलाफ़ ये जो जंग है पूरी दुनिया लड़ रही है और दुनिया की कोई भी सरकार अपने लोगों के साथ, अपनी जनता के साथ खिलवाड़ नहीं करती।